जब हमने ये कहा कि ट्रैक्टर पे किसान मजबूत है, हमको ट्विटर पे बच्चों की ज़रूरत है, तो पूरा देश का बच्चा, यूथ वो निकल के आया और उसने हमारी पूर्ण रूप से मदद इसमें करी। सबसे बड़ा सहयोग गुरुद्वारों का रहा, जो वहाँ पे बैठ गए और उन्होंने लंगरों की सेवा करी। तो ये लगता है अगर वे ना होते तो शायद इतना बड़ा मोर्चा ना जीता जाता।
ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਮੋਰਚਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਫੇਲ ਹੋ ਜਾਊ। ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੰਝੂਆਂ ਨੇ ਰਕਤ ਬੀਜ ਵਾਂਗੂ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ, ਯੂਪੀ ਤੇ ਰਾਜਸਥਾਨ 'ਚ ਜਿੱਦਾਂ ਹਨੇਰੀ ਲਿਆਂਦੀ।
गुरु महाराज से यही अरदास करने आए कि ये जो भाईचारा, ये जो एका बना, ये जो एक राह दिखाई है इस आंदोलन ने, वो इसी तरह ये जोत जो है जलती रहे।
तेरह महीने बाद में लोग अब अपने घरों की तरफ गए और अभी कई मोर्चे और लगे हैं, उनको आने में करीब तीन दिन और लग जाएंगे। और पंजाब में पूरे देश में खुशी का एक माहौल है। और ये इस तरह का पहला वो देखा कि पूरे देश में जिस तरह से दिवाली हम मनाते हैं तो उस तरह के दीप जल रहे हैं पूरे देश भर में, खास करके किसानों के। तो खुशी का माहौल है और जीत का ये है, इसको जीत कहेंगे। ये किसान अपनी ट्रेनिंग कर का है एक साल की पूरी, और करोड़ों लोग इस ट्रेनिंग में वहाँ पे जिन्होंने हिस्सा लिया, अदलते बदलते रहे। पूरे देश में एक वैचारिक क्रांति थी। तो इसको आने वाले टाइम पे अलग-अलग नामों से इसको जाना जाएगा, इस पे किताब भी लिखी जाएगी। बहुत लोगों का इसमें सहयोग रहा। सबसे बड़ा सहयोग गुरुद्वारों का रहा, सबसे बड़ा सहयोग जो बाबे थे, जो लंगर चलाते थे, जो वहाँ पे बैठ गए और उन्होंने लंगरों की सेवा करी। तो ये लगता है अगर वे ना होते तो शायद इतना बड़ा मोर्चा ना जीता जाता। और जो सफाई कर्मचारी होते थे वहाँ पे, जो डॉक्टर होते थे, जो पुलिस प्रशासन के लोग होते थे, जो मीडिया के लोग होते थे, सोशल मीडिया ने बहुत साथ दिया। और जब हमने ये कहा कि ट्रैक्टर पे किसान मजबूत है, हमको ट्विटर पे बच्चों की ज़रूरत है, तो पूरा देश का बच्चा, यूथ वो निकल के आया और उसने हमारी पूर्ण रूप से मदद इसमें करी। तो दरबार साहब यहाँ पे आए हैं, माथा यहाँ पर टेका और यहाँ से गए थे। जब पूरा पंजाब यहाँ से गया, सब जगह से गया, वो अरदास करके गया कि हम जब जीत के आएंगे वापसी। और बड़ी बात वे कह के गए, या तो हम जीत के आएंगे या हमारी लाशें आएंगी। तो साढ़े सात सौ किसान हमारे शहीद हुए। उसके बाद में सरकारों ने फैसला लिया और फैसला उन्हीं पंचों के द्वारा लिया गया, जो पंच प्यारे, पंच परमेश्वर जिसको कहते हैं, वो एक बने और पांच लोगों के हाथ में जो फैसला हुआ उसी के तहत सरकार ने लिया। और सरकार ने फिर गुरु घरों को टच करने की कोशिश करी। उन्नीस तारीख को प्रकाश पर्व पे उनने घोषणा की कि हम तीन कानून वापसी ले रहे हैं।
तो गुरु घर का सम्मान रखा। तो आगे भी हम ये हैं कि जो मोर्चेबंदी रहेगी, निगाह रखेगी, जो भारत सरकार से समझौते हुए हैं, जो एक कमेटी बनी है, जो फैसले हो रहे हैं उस पर निगरानी रखेगी। पंद्रह तारीख को, पंद्रह जनवरी में हम फिर दिल्ली में सारी मोर्चेबंदी इकट्ठी होगी और सरकार ने अब तक क्या किया क्या नहीं किया उसका लेखा जोखा हम सामने रखेंगे। बड़ा योगदान कमेटियों का रहा है, वो चाहे वहाँ पे भी रहा हो, लंगर इन्होंने चलाए और प्रसाद जहाँ ज़रूरत पड़ी वहाँ पे गए। हमने पहले कहा कि गुरुद्वारों का बहुत बड़ा योगदान है। हम दिल्ली में भी जाते हैं, आज से नहीं, पिछले पैंतीस साल से जब से हम दिल्ली में आंदोलन करते हैं तो हमेशा गुरुद्वारों का हमारा सहयोग करते हैं और लंगरों की बड़ी सेवा करते हैं, चाहे वो कंबल हो या दूसरी चीज़ें भी, जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ी वो हमको मोर्चों पे वहाँ पे दी गई है। तो बड़ा सहयोग है और जो कमेटी है आपका बहुत बहुत धन्यवाद, सभी लोगों को आपने सम्मान दिया और हम ये चाहेंगे कि आगे भी आप मोर्चों पे, गांव पे, गरीब पे, किसान पे, मजदूर पे आप इसी तरह से अपनी मेहनत बकसते रहे, अपना आशीर्वाद देते रहे और गुरु घर की हमेशा आशीर्वाद हमको बना रहे।
ਟਿਕੈਤ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਪਵਿੱਤਰ Gurbani ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਉਂਦਾ ਰਕਤ ਬੀਜ, ਤੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਬੜੀਆਂ ਕੋਝੀਆਂ ਚਾਲਾਂ ਚੱਲੀਆਂ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਪਰ ਟਿਕੈਤ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਉਂ ਇਸ ਮੂਵਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਰ ਪਾਇਆ, ਇਹ ਇੱਕ ਢਾਲ ਬਣ ਕੇ ਚੱਲੇ ਤੇ ਉਸ ਢਾਲ ਨੂੰ ਫਿਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਹੋਰ ਕਿਵੇ- ਕਿਸਮ ਨਾਲ ਟਿਲਟ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ। 26 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਅਹਿਮ ਮੋੜ ਆ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਲ- ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਮੋਰਚਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਫੇਲ ਹੋ ਜੂ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੰਝੂਆਂ ਨੇ ਰਕਤ ਬੀਜ ਵਾਂਗੂ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਯੂਪੀ ਤੇ ਰਾਜਸਥਾਨ 'ਚ ਜਿੱਦਾਂ ਹਨੇਰੀ ਲਿਆਂਦੀ, ਜਿਵੇਂ ਮਾਈਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਨੇ, ਉਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਚੇਚੀ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਾ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਾਰੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਕਲਾ ਵਰਤੀ ਆ। ਤੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਭਾਵੇਂ 553 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ, ਹੁਣ ਵੀ ਐਸ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਤੇ ਉਹਨੇ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣਾ ਚਮਤਕਾਰਾ ਦਿਖਾ ਲਿਆ। ਮਿਹਨਤ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੀ, ਫਲ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਝੋਲੀ 'ਚ ਪਾਇਆ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਟਿਕੈਤ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਐਮਜੀਓ ਆਖਦਾ, ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਾ। ਦੂਸਰੀ ਵਧਾਈ, ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਕੰਨਿਆ ਕੁਮਾਰੀ ਤੱਕ ਭਾਈਚਾਰਾ ਸੀ, ਉਹ ਇੱਕ ਇਹਨੇ ਇੱਕ ਲੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰੋਤਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਧੰਨ ਧੰਨ ਦੇ ਯੋਗ ਹੈ, ਵਧਾਈ ਦੇ।
ਰਾਕੇਸ਼ ਟਿਕੈਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂਆਂ ਨੇ ਪ੍ਰਸ਼ੰਸਾ ਕੀਤੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਲਗਾਏ ਗਏ ਲੰਗਰਾਂ ਦੀ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ, ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕੀਤਾ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕਰਕੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਕਾਰਜ ਹੋਏ ਨੇ। ਸੋ ਹੋਰ ਵੀ ਬੜੇ ਆਗੂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਹਿਯੋਗ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਚੱਲਦੀ ਹੈ। ਜੋਧਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਇਹ ਵੀ ਜਨਰਲ ਸਕੱਤਰ ਨੇ ਨੌ ਮੈਂਬਰੀ ਕਮੇਟੀ ਦੇ, ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ।
देखिए, जो आंदोलन गुरु की अरदास से शुरू हुआ था, आज गुरु के शुक्राने से ख़त्म हुआ और ये पूरा जीत को हम गुरु को समर्पित करते हैं। उनके ही आशीर्वाद से ये संभव हुआ कि इतना एक अहंकारी जो प्रधानमंत्री है उसका अहंकार को तोड़ा इस आंदोलन ने।
ਜੀ। ਜੀ।
और मैं सही मायने में कहें तो देश तानाशाह के काबे कब्जे में था और तानाशाही की तरफ देश जा रहा था। इस जीत से देश में प्रजातंत्र दोबारा से स्थापित हुआ।
ਜੀ।
जो लोग उम्मीद छोड़ चुके थे कि मोदी झुकता नहीं है, मोदी किसी की सुनता नहीं है, मोदी जो कर दिया वो फाइनल है मोदी ने, तो इस आंदोलन ने ये एहसास करा दिया कि देश में प्रजातंत्र जिंदा है, देश की प्रजा सर्वोपरि है, देश की प्रजा राजा बना भी सकती है और राजा से उस गद्दी से उतार भी सकती है। ये इस आंदोलन ने बहुत चीज़ें दी हैं। तमाम समाज के लोग एक एक करके कहीं माइनॉरिटी को दबाया, कहीं एस सी एस टी को दबाया, स्टूडेंट्स को दबाया, यू, कर्मचारी यूनियन को दबाया, लेबर लॉ में चेंजेस, मतलब एक तानाशाह की तरफ और पूंजीवाद की तरफ देश बढ़ रहा था। पूंजीपतियों के हाथ में देश के तमाम अदारे सौंपे जा रहे थे। किसान ही ऐसी ताकत थी जो आखिरी बची थी। अगर किसान हार जाता तो इस देश को तानाशाही से कोई बचा नहीं सकता था। किसान ने उस कमान, कमान को संभाला और संभाला ही नहीं बखूबी, जो अभी सरदार साहब ने बताया, एक साल तक हर दुष्चक्र का बड़े धैर्य से जवाब दिया, मुकाबला किया और देश और दुनिया को ये बता दिया कि आंदोलन इस तरीके से किए जाते हैं। शांतिपूर्ण तरीके से आंदोलन किया, एक तरीका दिया। पूरी दुनिया के देश आज ट्रैक्टर लेके बहुत से मुल्कों में आंदोलन हो रहे हैं। कई मुल्कों ने एमएसपी की गारंटी दे दी, मांग हम उठा रहे थे और यूरोप में गारंटियां मिल रही थी। मतलब हमने दुनिया के किसान को एक आंदोलन की राह दिखाई है। तो ये कोई छोटा आंदोलन नहीं है। इतिहास में जब भी कभी इतिहास लिखा जाएगा इस आंदोलन का जिक्र होगा, इस आंदोलन के उन शहीदों का जिक्र होगा जिन्होंने एक साल में इस आंदोलन के दौरान अपनी शहादत दी। ये जीत समर्पित है उन शहीदों को, ये जीत समर्पित है गुरु महाराज को। और जिस तरह से गुरुद्वारों का बताया राकेश जी ने, दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ने जिस मुस्तैदी से आपका तमाम एसपीजीसी के वहाँ व्यवस्था थी और दिल्ली में रकाबगंज से जिस तरह से एक टोटल जब 26 जनवरी को मुकदमे बने 302, 300 सारी धाराएँ लग के और वो जो हमारे बच्चे बंद हुए थे, गुरुद्वारे ने बड़ी मुस्तैदी से एक टीम बनाई वकीलों की और पूरी व्यवस्था की। दो महीने के अंदर अंदर कोई भी आदमी जेल में नहीं था, सबको बाहर निकाल के और लगे रहे। सर्दी थी, पूरी सर्दी में टेंट का क्या, दवाई का लंगर क्या, खाने का लंगर क्या, जिस तरह से हर मोर्चे पे। तो बहुत ही मतलब योगदान रहा गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का, बहुत ही योगदान रहा गुरुद्वारों का और बाबियों का। तो राकेश जी ने बताया जिस धैर्य और जिस पेशेंस के साथ और हमेशा सेवा के लिए तत्पर रहते थे, तो बड़ा मतलब एक व्यवस्थित आंदोलन चलाने में बहुत मदद मिली हम लोगों को, सबक लिया हमने। और पहली दफ़े हमारे यहाँ ये ट्रेंड हरियाणा में नहीं था ज़्यादा, लेकिन हरियाणा ने सीखा पंजाब से। और हरियाणा ने कल एक पंजाब के भाई कह रहे थे कि बड़े तो हम थे, लेकिन अब हरियाणा ऐसा लगता है कि बड़ा बन गया है। <laughs> तो इतना सीखा उन्होंने। और एक दूसरे के प्रति जो राकेश जी कह रहे हैं कि परिवार जो कहीं ना कहीं एक राजनीति ने एक लिंक को मिस कर दिया था, लोगों ने एहसास और आभास कर लिया।
ਲਿੰਕ ਮਿਸ।
मैंने आंदोलन शुरू होने से पहले भी कहा था कि ये बदकिस्मती है कि हमको कहीं बखेर दिया गया। इस इलाके का अगर आप इतिहास पढ़ें, जिस दिन ये इलाका इकट्ठा हो जाएगा, ये टिकैत साहब बार बार कहते थे कि जिस दिन ये इलाका इकट्ठा हो जाएगा उस दिन दिल्ली में किसी हुकूमत की हिम्मत नहीं कि हमारी तरफ आंख उठा के देख ले। तो मैंने दिल्ली में आंदोलन शुरू हुआ जब मैंने कहा था कि ये इलाका इकट्ठा हो गया, इसका इतिहास तुमने पढ़ा नहीं, इसने किसी को बख्शा नहीं, जब भी ये किसी के खिलाफ खड़ा हुआ है तो हार के नहीं हटा है, दुश्मन को नेस्तनाबूद करके ये इलाका पीछे हटा, तो जीत हमारी निश्चित होगी और साबित करके दिखाया इलाके ने। तो ये अब गुरु महाराज से यही अरदास करने आए कि ये जो भाईचारा, ये जो एका बना, ये जो एक राह दिखाई है इस आंदोलन ने, वो इसी तरह ये जोत जो है जलती रहे। और देश में केवल किसान की नहीं, राकेश जी कई दफ़े मेंशन करते हैं कि ये एसकेएम जो है ये किसान की नहीं, हर उसकी जो दुखी है, जो परेशान है, जिसका उत्पीड़न हो रहा, हर उसकी लड़ाई में ये अपना सहयोग देगा, चाहे वो कर्मचारी हैं, चाहे वो विद्यार्थी हैं, चाहे बैंकिंग के कर्मचारी अभी आए थे, प्राइवेटाइजेशन में सब कुछ जा रहा, सब कुछ झोंका जा रहा। तो एक नई क्रांति का सूत्रपात इस एसकेएम के माध्यम से होगा, ऐसा हमारा विश्वास भी है, भरोसा भी है।
और ये बना रहे उसको ही आज गुरु के दरबार में शुक्राना करने भी आए थे और आगे के लिए उनसे ये था कि राह दिखाएं और लड़ाई को आगे बढ़ाएं।
ਸੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂਆਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੁਲਝਤਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਸੀ, ਤਜਰਬਾ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਹੀ ਮੋਰਚਾ ਜਿਹੜਾ ਇਕਮੁੱਠ ਹੋ ਕੇ ਲੜਿਆ ਤੇ ਜੋ ਲੋਕਤੰਤਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਨੀਂਹ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਖੁਸ ਖੁੱਸਦੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਤਾਨਾਸ਼ਾਹ ਵੱਲ ਭਾਰਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਜਾਤੰਤਰ ਵੱਧ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਤਾਂ ਉਹ ਹੁਣ ਵਾਪਸ ਲੋਕਤੰਤਰੀ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਰੂਪਰੇਖਾ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਇਸ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਨੇ। ਤੇ ਇਕਮੁੱਠ ਹੋ ਕੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਲੜਦੇ ਹਾਂ, ਸੱਚਮੁੱਚ ਰਿਜ਼ਲਟ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਵਰਤਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ ਅੱਗੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤੋਂ ਹੋਰ ਬਲ ਮੰਗਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਕ੍ਰਾਂਤੀਆਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹਿਣ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।